दोस्तों अगर आप भी 26 जनवरी 2024 यानी रिपब्लिक डे की परेड को देखना चाहते हैं तो कैसे आपको टिकट को बुक करना है और कैसे आपको फाइनल टिकट को डाउनलोड करना है, उससे जुड़ी हुई सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में शेयर करने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। साथ ही दोस्तों अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो देखिए दोस्तों रिपब्लिक डे की टिकट को बुक करने के लिए आपको सबसे पहले अपने ब्राउजर को ओपन कर लेना है, उसमें सर्च करना है आमंत्रण MOD, यानी आप ये सर्च करते हैं जो पहला लिंक आता है उस पर आपको क्लिक कर लेना है, जो कि है हमारा amantran.mod.gov.in। Click करते ही देखिए हम डिफेंस की वेबसाइट पे आ जाएंगे, जहां से आप अपने टिकट को यहाँ पे बुक करेंगे। तो ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के द्वारा आपका टिकट पर यहाँ पे दिया जाता है। तो यहाँ पे देखिए आपको दो ऑप्शन मिल जाते हैं, बुक your ticket here और टिकट अवेलेबिलिटी। यानी सबसे पहले हम टिकट अवेलेबिलिटी ऑप्शन में क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद देखिए आपके सामने यहाँ पे जो टिकट अवेलेबल है जिस डेट की, अभी यहाँ पे देखिए 10 जनवरी, 11 जनवरी और 12 जनवरी के अंदर आप टिकट बुक कर सकते हैं। तो इसमें यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं, जो कि है एनक्लोजर के अंदर beating the retreat, BTR full dress rehearsal और रिपब्लिक डे परेड। तो देखिए रिपब्लिक डे परेड तो हमारी 26 जनवरी को होती है। BTR full dress rehearsal जो होगी हमारी, जो कि beating retreatment full dress rehearsal हो जाती होती है हमारी 28 जनवरी को होती है हमारी, जो कि शाम के समय होती है। दूसरी बात करते हैं यहाँ पे बीटिंग the retreat, जो कि 29 जनवरी को होती है, वो भी हमारे इवनिंग टाइम में होती है। तो यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं। हो सकता है आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाए जो कि फुल ड्रेस रिहर्सल रहता है रिपब्लिक डे की, जो कि 22 जनवरी को आपकी होती है। तो यहाँ पे देखिए आपको टिकट जो मिलेंगे वो नॉर्थ और साउथ के हिसाब से मिलेंगे। अगर देखिए यहाँ पे जो रिपब्लिक डे होती है वो हमारी नॉर्थ और साउथ और विजय चौक से होती है, लेकिन जो हमारा बीटिंग रिट्रीटमेंट होती है ओनली ओनली विजय चौक पे होती है। तो विजय चौक के ही टिकट मिलेंगे अगर आप बीटिंग रिट्रीटमेंट का आप ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं। तो यहाँ पे हम रिपब्लिक डे परेड के लिए अपना यहाँ पे टिकट बुक कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए आपको 20 रुपये और 100 रुपये के टिकट मिलने वाले हैं, जो कि साउथ और नॉर्थ के हिसाब से आपको टिकट मिलेंगे। तो आप जिस लोकेशन से आ रहे हैं, अगर नॉर्थ से आ रहे हैं तो नॉर्थ वाले टिकट लीजिएगा और साउथ साइड से आ रहे हैं तो साउथ साइड की ही टिकट आप परचेज, ताकि आपको इजीली सीटिंग मिल जाए। अदरवाइज आप 26 जनवरी को परेड के टाइम पे आप घूमते ही रहेंगे। तो यहाँ पे देखिए टिकट अवेलेबिलिटी चेक कर लेनी, जो कि आपकी चेंज होती रहती है। ऐसा नहीं है कि आज की जो टिकट अवेलेबिलिटी है वो हमारी हमें शो कर रही है, वो चेंज होती रहती है। तो आपको टिकट कैसे बुक करना है, इसके लिए देखिए आपको ऑप्शन मिलता है बुक your ticket here के ऑप्शन पर हमें क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने ऑप्शन आता है ऑलरेडी रजिस्टर यूजर। अगर आपने पहले रजिस्टर कर चुके हैं तो आप यहाँ पे रजिस्टर मोबाइल नंबर फिल कीजिए, कैप्चा फिल कीजिए, रिक्वेस्ट OTP के ऑप्शन क्लिक कीजिए, OTP fill कीजिए और लॉगिन हो जाइए। अदरवाइज आपने रजिस्टर नहीं किया है तो ऑप्शन मिलता है आपको रजिस्टर टू बुक टिकट, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको एंटर करना है अपना name, email address, mobile number और रिक्वेस्ट OTP के ऑप्शन क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके मोबाइल नंबर पर OTP send किया जाएगा, जिसको आपको OTP के ऑप्शन फिल कर लेना है, राइट कैप्चा फिल करना है और रजिस्टर के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही देखिए आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा।
और हम वेबसाइट के अंदर लॉगिन हो जाएंगे जहां से हमें अपनी टिकट को बुक करना है। तो देखिए दोस्तों, लॉगिन होते ही हम आ जाएंगे डैशबोर्ड पे। तो यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं, बुक टिकट, गेस्ट लिस्ट और बुक हिस्ट्री। तो सबसे पहले ऑप्शन मिलता है डायरेक्ट आप लॉगिन होते ही आपको ऑप्शन मिलता है गेस्ट लिस्ट का, यानी गेस्ट लिस्ट के ऑप्शन में आपको ऐड करने होते हैं गेस्ट। तो देखिए आपने अपनी आईडी से अपने यहाँ पे लॉगिन क्रिएट किया है, तो आप यहाँ पे कितने भी गेस्ट यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे साइड साइड में ऑप्शन मिलता है यूजर मैनुअल और हिंदी। तो आप यूजर मैनुअल को रीड करके अपना टिकट बुक कर सकते हैं, अदरवाइज अपनी लैंग्वेज भी चेंज कर सकते हैं हिंदी और इंग्लिश अपने हिसाब से। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले हमें गेस्ट ऐड करनी है, तो ऐड करना है गेस्ट, जिसमें ऑप्शन मिलता है आइडेंटिटी टाइप, जिसमें आपको Aadhaar card, driving licence, passport और वोटर आईडी कार्ड का ऑप्शन मिल जाता है। अगर आप आधार कार्ड ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं तो आपको टर्म एक्सेप्ट करनी है और फिर अपना आधार कार्ड की जो 12 डिजिट है वो आपको फिल कर देनी है। इसके बाद रिक्वेस्ट ओटीपी ऑप्शन क्लिक करना है। आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, इसको आपको ओटीपी के ऑप्शन में फिल कर लेना है और वेरीफाई कर लेना है अपनी डिटेल। जैसे ही आप डिटेल वेरीफाई करेंगे, जो आपके आधार से लिंक जो आपकी वेबसाइट डिटेल है, जैसे full name, date of birth और एड्रेस ऑटोमेटिकली यहाँ पे फिल हो जाएंगे। तो इसके बाद आपको यहाँ पे जो यूजर जो आप यहाँ पे ऐड कर रहे हैं, चाहे आप सेल्फ यहाँ पे अपना ऐड कर रहे हैं, फिर किसी अदर पर्सन का फैमिली में ऐड कर रहे हैं या फिर फ्रेंड से ऐड कर रहे हैं, सेम डिटेल आपको यहाँ पे ऐड करनी है। तो यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर जो कि गेस्ट का होना चाहिए वो फिल कर लीजिएगा। इसके बाद ईमेल एड्रेस फिल कर लीजिएगा गेस्ट का, जो भी गेस्ट यहाँ पे जिस नेम से आप यहाँ पे डिटेल ऐड कर रहे हैं। इसके बाद ऑप्शन मिलता है देखिए यहाँ पे करंट एड्रेस। अगर जो आपका एड्रेस है आधार पे जो एड्रेस है वो आपका प्रेजेंट एड्रेस है यानी परमानेंट एड्रेस है और आपका करंट एड्रेस दिल्ली के अंदर कहीं रह रहे हैं तो करंट एड्रेस फिल कर सकते हैं, तो आपको इस ऑप्शन को स्किप कर सकते हैं। इसके बाद सेव गेस्ट ऑप्शन क्लिक करना है। क्लिक करते देखिए आपकी गेस्ट की डिटेल यहाँ पे ऐड हो जाएगी। तो मैंने यहाँ पे सेल्फ की डिटेल यहाँ पे ऐड की है जो कि मेरे यहाँ पे ऐड हो चुकी है। अगर आपको अपने किसी दूसरे पर्सन का यहाँ पे ऐड करना है तो सेम तरीके से आपको डिटेल ऐड कर लेनी है। बात करते हैं अगर आप यहाँ पे आधार कार्ड का ऑप्शन सेलेक्ट नहीं कर रहे हैं डॉक्यूमेंट में, आप देते हैं driving licence, voter ID card या पासपोर्ट, तो इस केस में आपको करना क्या होगा, आपको जो ड्राइविंग लाइसेंस है, पासपोर्ट है या फिर वोटर आईडी कार्ड का नंबर फिल करना है। साथ में उसमें मिलता है आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, तो आपको फ्रंट पेज और बैक पेज जो है आपका डॉक्यूमेंट का वो आपको यहाँ पे अपलोड करना होगा साथ में। अगर आप आधार कार्ड ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं तो आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आपको डिटेल फिल करनी है और गेस्ट की डिटेल को ऐड कर लेना है। तो सेम तरीके से आप कितने भी गेस्ट यहाँ पे ऐड कर सकते हैं जिसके लिए आप टिकट बुक करना चाहते हैं। तो गेस्ट की डिटेल ऐड करने के बाद अब हमें जाना है बुक टिकट के ऑप्शन पे। बुक टिकट के ऑप्शन पे आ जाते हैं, देखिए आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे यहाँ पे अभी, जो कि है रिपब्लिक डे, साथ में full dress rehearsal, beating retreatment, साथ में बीटिंग रिट्रीटमेंट, ये आपको यहाँ पे टिकट बुक कर सकते हैं। साथ में हो सकता है आपको फोर्थ ऑप्शन देखने को मिल जाए जो कि आपका रहेगा full dress rehearsal Republic Day, जो कि 22 जनवरी को होती है यहाँ पे। तो रिपब्लिक डे हमारी 26 जनवरी को होगी, बीटिंग रिट्रीटमेंट हमारी 29 जनवरी को होगी फुल ड्रेस बीटिंग रिट्रीटमेंट हमारी 28 जनवरी को आपके टिकट मिलेगी। साथ में अगर फुल ड्रेस रिपब्लिक डे होती है वो आती है हमारी 22 जनवरी को, जिसका ऑप्शन अभी यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, जो आपको यहाँ पे जल्दी ही मिल जाएगा। तो हम यहाँ पे रिपब्लिक डे की यहाँ पे अपना टिकट बुक कर रहे हैं, तो इस ऑप्शन को हम सेलेक्ट करते हैं। सेलेक्ट करने के बाद देखिए जो टिकट अवेलेबिलिटी है नॉर्थ और साउथ में वो आपको यहाँ पे मिल जाएगी, कितने टिकट अभी अवेलेबल है। ये टिकट देखिए, जैसे आप दोबारा यहाँ पे इस पेज को रिफ्रेश करेंगे, टिकट की नंबर यहाँ पे चेंज होते रहते हैं, तो आपको कहाँ पे टिकट बुक करना है वो आपको चेक कर लेना है। तो यहाँ पे जो टिकट का प्राइस है, एक का 20 रुपये है, सेकंड का 100 रुपीज है। दो टिकट प्राइस यहाँ पे रखे गए हैं। साथ ही क्लिक here to view के ऑप्शन पे आप वेन्यू का जो लेआउट है उसको देख सकते हैं, नॉर्थ किस साइड है, साउथ किस साइड है, जो आपका टिकट बुक होगा वो किस साइड का बुक हुआ है, कहाँ का बुक हुआ है, वो आप वेन्यू जो लेआउट है उसमें आप चेक कर सकते हैं। तो ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, तो आप जो टिकट रहेगा फाइनल उस पर आपका वेन्यू का एड्रेस जो है आपको इसमें व्यू के अंदर चेक कर सकते हैं, किस साइड से आपको आना है, किस साइड से आपको एंट्री मिलेगी। तो यहाँ पे हम इसको क्लोज कर देते हैं और अपना टिकट बुक कर लेते हैं। तो सबसे पहले हमें ऑप्शन मिलता है यहाँ पे लिस्ट ऑफ गेस्ट, तो यहाँ पे हमें सेलेक्ट करना है अपने गेस्ट का डिटेल। तो यहाँ पे आपको जिसके लिए टिकट बुक करना है उस गेस्ट की डिटेल आपको यहाँ पे ऐड कर लेनी है। तो यहाँ पे मैंने सेल्फ के लिए ही सिर्फ ऐड किया था, तो आपको यहाँ पे काफी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, तो आपको एक एक करके आप यहाँ पे टिक कर लेना है। इसके बाद सेलेक्ट करना है टिकट टाइप, आपको टिकट कौन से प्राइस का लेना है, 20 रुपए का है, 100 रुपए का, वो आपको यहाँ पे ऐड कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है एनक्लोजर ग्रुप, यानी आपको नॉर्थ में लेना है या फिर साउथ में लेना है या फिर विजय चौक पे लेना है, जहां पे आपको लेना है वो ऑप्शन आपको मिल जाएगा, उस ऑप्शन को आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद ये जो भी आप यहाँ पे ग्रुप ऐड करेंगे उसके हिसाब से आपको यहाँ पे टिकट जो प्राइस आपको शो कर जाएगा। तो मैंने यहाँ पे सेल्फ पर शो कर रहा है, आप जितने भी पर्सन का यहाँ पे ऐड करेंगे उस हिसाब से आपको पेमेंट मिल जाएगी। पेमेंट आप पेयू, बिल डेस्क और SBI पे के थ्रू कर सकते हैं। अगर आपको UPI के थ्रू पेमेंट करनी है तो आप बिल डेस्क के ऑप्शन सेलेक्ट कीजिएगा और प्रोसीड टू पेमेंट के ऑप्शन क्लिक करके अपनी पेमेंट कंप्लीट कर लीजिएगा। तो आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे, किसी भी एक ऑप्शन से आप पेमेंट कर लीजिएगा। तो यहाँ पे जैसे हम पेमेंट करते हैं तो आपको बार बार एरर भी देखने को मिल सकता है, क्योंकि वेबसाइट पे एरर हो जाता है, या फिर आप पेमेंट करने के बाद आपको शो कर जाएगा आपका ऑलरेडी बुक हो चुका है इस आईडी से, तो आप दोबारा बुक नहीं कर पाएंगे। इस केस में आपको अपनी ब्राउजर की हिस्ट्री क्लीन कर लेनी है और इसके बाद दोबारा ट्राई करना है, आपका टिकट बुक हो जाएगा। जैसे आप पेमेंट करेंगे, आप पेमेंट पेज पर जाएंगे, पेमेंट आप अपने हिसाब से credit card, debit card, net banking, UPI के थ्रू कर लीजिएगा। पेमेंट कंप्लीट होते ही आपका पेमेंट सक्सेस शो करेगा और आपको 30 सेकंड वेट करना है, रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा वेबसाइट पे। और इसके बाद आपको जाना है बुक हिस्ट्री के ऑप्शन पे, जहां पे देखिए आपका जो टिकट है वो डाउनलोड होने का ऑप्शन मिल जाएगा टिकट का, जिसके ऑप्शन पे क्लिक करके आप पर्टिकुलर पर्सन का यहाँ पे टिकट डाउनलोड कर सकते हैं। जितने भी पर्सन का आपके लिए आपने यहाँ पे अप्लाई किया है टिकट के लिए, वो आपको इस पर क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करते कुछ इस तरीके से आपका रिपब्लिक डे परेड का टिकट मिल जाएगा, जिसमें आपका डेट मेंशन होगा, टिकट का प्राइस मेंशन होगा, गेस्ट का नेम मेंशन होगा और यहाँ पे सारी डिटेल मेंशन होगी, जिसको आप यहाँ पे रीड कर लीजिएगा। यहाँ पे इंस्ट्रक्शन मेंशन होगा क्या आप लेके जा सकते हैं और कहाँ से आपको एंट्री मिलेगी, रिस्ट्रिक्शन क्या है, सब कुछ यहाँ पे मेंशन होगा टिकट के अंदर। और टिकट का प्रिंट आउट निकाल के आप अपने पास सेव रख लीजिएगा। जब आप परेड देखने जाएं तो अपने साथ इस टिकट को साथ में लेके जरूर जाएं।
साथ ही अगर आप टिकट मोबाइल से बुक कर रहे हैं तो इस तरीके से कुछ आपको प्रीव्यू शो करेगा, जिसका आपको प्रिंट आउट निकाल लेना है, या फिर आप मोबाइल के अंदर भी इसको आप वहाँ पे दिखाएंगे परेड के टाइम पे जब एंट्री लेंगे तो ये आपका वहाँ पे वर्क करेगा। अगर आप अपनी टिकट कैंसिल करना चाहते हैं तो टिकट कैंसिल करने का कोई चार्ज आपको रिटर्न नहीं होगा, टिकट आप कैंसिल करा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से दोस्तों आप 26 जनवरी रिपब्लिक डे का यहाँ पे टिकट बुक कर सकते हैं। इसमें अभी प्राइस 20 रुपये और 100 रुपये रखा गया है। जल्दी यहाँ पे शायद 500 रुपये का भी प्राइस यहाँ पे आ जाएगा टैग, जिसको आप टिकट अपने हिसाब से बुक कर सकते हैं।